सभापती मोदे मैं आप सबको दन्यवाद देता हूँ कि आज हम सब दोनों जो अमारे जनजाती हैं सामाजिक नियाय का जो पिछड़ा हुआ सेत्र है उसके विकास के लिए बात कर रहे हैं देश आजाद होने के बाद में सन 1905 में जनजाती विबाग का गटन किया गया और 1907 में जनता पार्टी की सरकार बढ़ी और स्वर्गिय बहरु सिंग जी सेकाव साब मुख्य मंत्री बढ़े और इस विबाग का सूद लिया और नंदलाल जी मीना को सरो परतम में यांक से जन जनजाती वंत्री बढ़ा गया और उसके बाद में इस उन पचास साल के काल खंड में जनजाती परिवारों के विकास के लिए कई प्रियास किये गए जिसमें आपके सिक्सा हो सिक्सा हो बिजली सड़क कर्सी पिड़े का पानी अन्य और दिरे दिरे सन 1905 में फिर से मान्य भैरो सिंग्जी सहकावत साब की सरकार बढ़ी और उस टाइम में पंच्छा इत्रियास को और ससक्त करने के लिए एक कानून लाया गया और उस कानून के तहत हाँ आज हमारे कई भाई बहन एस्टी के जिला पर मुख है कोई परदान है कोई सरपंज भी है कोई जिला जाती का कुछ आगे बढ़ने का मोका भी मिला और उसके साथ में हमारे इस दंजाती विबाग दुआरा सिक्सा के सेत्र में बहुत सारे काम किये भी जा रहे हैं जैसे सात्रावास खोलना संचालित करना एक लवे मोडल विद्याले खोलना और मावाडी के अंदर खोलना ये अधिकारियों के मोनेटरंग की वजय से ये जो अपनी योजना है वो सपन नहीं हो पारी है तो मैं सरकार से और मंत्री मोड़े से निवेद निख्रों के फोड़ी सी किसी प्रकार का आपके कोई कमरे की कोई वेवस्ता नी है आपके वाँ पर पढ़ाने के लिए अध्या पर कोई कमी है और दूसरे गाओं में ज़िए वो बच्चा पढ़ना जाता है तो कहता है आपके गाओं में भारवीत का स्कूल है, आप वहीं वी पढ़ो इस प्रकार से हमारे इस सेत्र में बहुत भारी समश्चा पैदा हुई है तो आप सबसे मैं निवेदन करूंगा मंद्री मोदे की ऐसे सेत्रों में हमारे विद्याले में कमरे भी बनाए जाए और वहाँ पर द्यापकों की कमिये उसकों भी पुरा किया जाए ताकि टे-स पी सेत्र में इसका लाब मिल सके उद्यारण के तोर पे में बताओ आऊ आपको की इस वर्स हमारे यहां पर कोट्रा कोट्रा में कम से कम सारसो अध्यापक बाहर से आए और कोट्रा से एक भी हमारे अध्यापक नहीं बढ़ा उसका कारण यह था कि वहाँ पर विद्याले में अध्यापक नहीं है, सुविद्याएं नहीं है, उसकारण से उनका लाब नहीं मिलने से आज हम यहाँ वंचीत हैं, उसके अलवा अभी वरत्मान में हमारे बजट में देवला में हमारे को एकलवे मोडल की गोशना की, मैं मान दिये मुखे मंत्री जी का, वित मंत्री जी का, मंत्री जी का देने बाद देता हूँ कि आपने एक लिवे मोडल कोलने की गोशना की, उसके अलवा आपने देगा होगा कि 2018 में हमारे राजस्तान में कुछ TSP सेतर का विस्तार भी हुआ था, जिसमें पूरा हमारा गोग लगबग पांच जार लोग आपके सरकारी नौकरियों में लगे उस TSP के आरक्षन से, कोई आपके पुलीस में भी लगा, कोई पटवारी बना, कोई सची बना, इस प्रकार से हमारे सेतर भी इस TSP सेतर के विस्तार होने से इसको अलाव भी मिला, उसके अलावा गोगुंद सो बच्चे आज की तारिक में वहाँ पर जिन रहते हैं, और मैं आप से निवदन भी करूँगा कि हमारे वहाँ पर सन उनीस सो अठ्योतर में एक रावस में सातर आवास बना था, और अठ्योतर के बाद में दोजार अठारा तक एक रुपे वानी लगा, दोजार अठारा म लगबग एक लाग रुपे वहाँ पर उसके रंग रोगन के मिला, और उसके बाद में गत टाइम में भी मैंने इस बात को उटाया था, और वरत्मान तक वहाँ पर एक भी आज के करनी हीट भी वहाँ कुछ लगी भी नहीं, तो मैं सरकार से मांग करूगा कि उस सातर आवा शीटे थी और वो भी हमने कम कर दी, तो मैं आप से निवे दिन करूँगा कि वहाँ पर शीटे वापस बढ़ा ही जाए, इसके अलवा बिजली की जहां तक बात है, हमारे सतर में सोबा की योजना है, दिन दयाल योजना में लगबग सभी गाउं में लाइट पहुँच पर लाइट पहुचाने का काम भी सरकार से मैं निवेदन करूँगा, उसके अलावा सिकिसा की सुईदा, हमने हमारे वहाँ पर बहुत सारे पी एसी भी है, सी एसी भी है, लेकिन डॉक्टरों की भारी कमी है, जैसे मेरे उपखंड गोगंदा के जो देखें को तो आप वहा आतर वहाँ पर आज की तारिक में दो डॉक्टर काम कर रहे हैं, और कम से कम साड़ा सार सो के वहाँ पर ओपी टी रहता है, तो मैं सरकार से मांग करूँगा की वहाँ पर डॉक्टर लगया जाए, उसके अलावा जो कुछ हमारे पी एसी है, जैसे आपके बरवारा है, आप के जैसे साहरा है, तो वहाँ पर बांड पुरा है, तो वहाँ पर डॉक्टरों की भारी कमी है, तो उसको देखते हुए इस टी एस पी सतर में डॉक्टरों की भरती करके, हमारे वहाँ पर ये सुविदा दी दी जाए, उसके अलावा प्रदान मंत्री सड़ की योजना, जि भी 2021 की जनगरना के आदार पर कुछ गाव जो डाणी जो वंची थे, उनको सड़कों से जोड़ा भी जाए, और करसी के मामले में, मैं मंत्री मोहदे से निवदन करूँगा, कि अपनी जनजाती विभाग से सामधाई के आपके जो दिये जाते हैं, लिप्ट योजना, एक भी लिप्ट योजना आपने सीवकर्त नहीं किये, और आप से मनेवदन करूँगा, कि आप लिप्ट योजना को सीवकर्त करके, हमारे करसी के बाईयों को, आदिवासी बाईयों को ये सुविदा दी जाए, उसके लावब पेजल, पेजल में हमारी में समशा है, जो अबादी है, अलग अलग एक आपके उस मंगरे पर होगा, आदूसरे वहाँ पर होगा, तो मेरे मेरा देवदन ये है कि इसके लिए आपके जल जीवन मिसन में इसको अलग तरह से लेकर के इसको लाप पहुंचा है जाए, उसके लावा हमारे मेवार सेतर में एक गवरी नर अलग बग सवा महीने तक गाओंवाले हमारे अलग अलग गाओं में जा करके गवरी खेलते हैं, और इस गवरी को भी आप जनजाती विबाग से ऐसी कोई वेवस्ता होता कि क्या है कि इसको अलग से कोई पहचान हो सके, उसके अलवा देरी के सेतर में भी में निवदन करू कि हमारे अदिवाशी बाईयों के पास में रोजगार की कोई सुईदा नहीं है, केवल मजदूरी करते हैं, तो डेरी को भी आप से जनजाती विबाग से ऐसी कोई वेवस्ता हो जावे, तो उनको इससे लाब भी होगा, उसके अलवा आप देखेंगे कि एक सबसे बड़ी म काँ मेरी यह है कि जोदपूर के आजवास में, पाकिस्तान से बील समाज के कई अजारों परिवार विश्तापित हो करके आज की तारिक में जोदपूर के आजवास में मजदूरी कर रहे हैं, और उनके पास में किसी परकार का कोई दरस्तावेज नहीं है, मेरा निवेदन रहेगा कि उनको पैचान करके इनको भी कोई सुविदा दी जाए ताकि वह बी मादनी ज़े तोर पर तो मैं आप सबसे यह भी निवेधन करूं गा उसके अलावा मैं सरकार और मैं माननी इमंत्री मौने से एक मांग भी करूंगा कि हमारे साहरा सेत्र में एक जरगाजी का स्तान है धार्मिक स्तल तो वहाँ पर आप कोई विकास का ऐसा कोई आपके मारवार से लगा करके बहुत सारे लोग यहां आते भी हैं अजारों की तादात में तो मंत्री मोदे से मैं निविदन करूगा कि वहाँ पर ऐसी कोई धार्मिक स्तल को विक्सित करने के लिए भी कोई आप रासी स्विकर्ट करेंगे तो यह भी होगा उसके लवा हमारे साहरा बेल्ट में सात्रावा भी खुला जाओं और उसके अलावा हमारे बड़गाव सेत्र में भी जो आपका लोज सिंग और भुताळा सेत्र है वहाँ पर सात्रावास कोला जावे और उसके अलावा मेरी बहुत सारी मांगें भी थी लेकिन आप सबने वहाँ पर उसकी सुखरती भी पहले सरकार की और से हो गई है तो मैं आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद जै भारत